दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको एक खूबसूरत सा डिजाइन बनाने बताऊंगी जो बहुत ही बहुत खूबसूरत लगता है और कोई भी हाफ स्वेटर, फुल स्वेटर किसी में भी दीजिए, ये बहुत सुंदर लगता है। बड़े का स्वेटर बनाइए या छोटे का बनाइए, किसी का भी बनाइए, ये बहुत अच्छा लगेगा। तो दोस्तों, इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपनी स्वेटर के अनुसार सिलाई में फंदे डालने हैं। फंदे डालने के बाद आप बॉर्डर बना लें, जैसा बॉर्डर आपको बनाने का इच्छा हो वैसा बॉर्डर बना लें और उसके बाद बॉर्डर बनाने के बाद आप ये डिजाइन शुरू करें। तो हम यहाँ पर देखिए बॉर्डर नहीं बनाए हैं, हम यहाँ पर चार सिलाई उल्टा बिन दिए हैं, दोनों साइड से हम उल्टा बिन दिए हैं ताकि आपको ये डिजाइन बनाने के बाद इसका सुंदरता दिखाई दे, इसलिए हम यहाँ पर सिर्फ उल्टा बना दिए हैं, क्योंकि डिजाइन अगर सिर्फ शुरू कर देंगे तो ये मुड़ने का डर रहता है, इसलिए हम यहाँ पर चार सिलाई उल्टा बना दिए हैं। उसके बाद हम डिजाइन बनाए हैं। तो दोस्तों आइए हम डिजाइन बनाने आपको बताते हैं कि इस डिजाइन को कैसे बनाना है। तो इस डिजाइन को बनाने के लिए देखिए हम यहाँ पर थोड़े से फंदे को अपनी सिलाई में डाल दी हूँ और आपको बताना शुरू कर रही हूँ। तो देखिए दोस्तों कि यहाँ पर हम चार सिलाई उल्टा दोनों ओर से बिन दिए हैं। अब हम इसके आगे आपको डिजाइन बनाने के लिए बताएंगे। तो देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पर देखिए एक जो पहला फंदा है इसको हम उठा लेंगे, सीधे से उठा लिए, धागा को आगे की ओर करेंगे, एक फंदा को हम उल्टा बिन देंगे, फिर धागा को पीछे करेंगे और एक फंदा को हम इस तरह से उठा लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदा को हम बिन लेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा ऐसे उठा लेंगे। उल्टा के तरफ से उठाना है। देखिए ऐसे धागा पीछे, एक फंदा ऐसे उठा लिए, एक फंदा को उल्टा बिन देंगे, फिर धागा पीछे उठा लेंगे, फिर धागा आगे, एक फंदा उल्टा बिने, फिर धागा पीछे। इस तरह से हम पूरी सिलाई में बना लेंगे। देखिए धागा आगे, एक फंदा उठा लिए, एक फंदा को लास्ट में ऐसे बिन दिए। अब आइए हम दूसरा लाइन, दूसरा लाइन में ये डिजाइन का दूसरा लाइन हुआ, तो दूसरा लाइन हम बनाएंगे जो, तो क्या करेंगे, पहला फंदा जो मेरा ये था इसको तो हम उठा ही लेंगे आगे का, उसके बाद धागा को आगे करेंगे और देखिए जिसमें फंदा हम दिए हैं, डाले हैं, यहाँ पर फंदा डाला हुआ है देख लीजिए, तो इस फंदे वाले को हम घर को उल्टा बना दें, सॉरी फंदा को उल्टा बना लेंगे, धागा पीछे करेंगे और एक घर सीधा बना लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे। देखिए ये फंदा वाला घर है, इसको हम सॉरी ये जो हम फंदा आगे से सिर्फ पलटाए थे, ये वाला धागा जो आगे बढ़ा था उसको जो है हम उल्टा बना लेंगे, यानी एक घर उल्टा एक घर सीधा, इस तरह से हम पूरी सिलाई बना लेंगे। इसमें ध्यान यही रखना है कि जिसमें फंदा हम पलटाए थे, टपा दिए थे सिर्फ, उसमें हम उल्टा बिनेंगे और जिसपे कि नहीं टपाए थे उसको हम सीधा बिनेंगे। इस तरह से हम देखिए एक सीधा बिने, एक उल्टा, फिर एक सीधा एक उल्टा, इस तरह से हम पूरी सिलाई में बना लेंगे। अब आ जाइए तीसरी सिलाई में। इसमें भी हम वही करेंगे, जो उल्टा है उसको उल्टा बना लेंगे और जो सीधा है उसको हम सीधा बना लेंगे। देखिए इस तरह से उल्टा को उल्टा बना लेंगे, सीधा को सीधा बना लेंगे। दोस्तों देखिए ये जो है डिजाइन जो है जब तक कि तीन चार फूल नहीं बन जाता है तब तक डिजाइन पूरी तरह से दिखाई नहीं देता है, पूरी तरह से अच्छा दिखता नहीं है। जब तक कि चार पांच फूल बन जाएगा तो ये डिजाइन बहुत ही खूबसूरत दिखने लगेगा। इसलिए दोस्तों इसको जो है पहले शुरू शुरू में कम दिखेगा, इसलिए इस पे ध्यान दीजिए। और शुरू शुरू में थोड़ा सा गड़बड़ होने का डर रहता है, इसलिए दो तीन जो फूल बनाइए उस पे ध्यान से बनाइए, उसके बाद आपका फूल अपने आप बनने लगेगा। तो देखिए यहाँ तक बन गया है। अब हमारा चौथी सिलाई आ जाइए। चौथी सिलाई में क्या करेंगे, पहला घर को उठा लेंगे और हम देखिए यहाँ पर दूसरा फंदा जो बनाए हैं इस पे, तो इसका फंदा जो हम सिर्फ ये जो हम फंदा गिरा दिए थे इसको हम ले करके इस तरह से हम एक घर बना लेंगे और इसको हम इस पे पलटा देंगे। इस तरह से सीधा को सीधा बिन लेंगे और फिर उल्टा में जो घर ऐसे पलटा दिए थे इसको हम उठा लेंगे और इससे लेकर के ऐसे इसको पलटा देंगे। इस तरह से पूरी सिलाई में करते जाएंगे। यहाँ जो हम घर को पास किए थे इसको उठाएंगे और इस एक घर उल्टा जो है उस पे डाल करके इसको हम पलटा देंगे। इस पे सीधा घर को सीधा बिन देंगे और उल्टा जो यहाँ पर हम पास किए थे घर को इसको हम सिलाई पे उठा लेंगे और यहाँ पर सीधा घर को, ये उल्टा घर को हम सीधा बना लेंगे और इस पे हम पास कर देंगे। इस तरह से पूरी सिलाई हम इसी तरह से बिनते जाएंगे।
इसको हम ऐसे पास कर देंगे। एक घर सीधा बना लेंगे और फिर यहाँ देखिए उल्टा के साथ में जहाँ पर के हम इसको, ये देखिए घर को हम सिर्फ पलटा दिए थे, इसलिए हम इसको उठाएँगे और इसको हम सीधा बिन करके इस पे हम पलटा देंगे। इस तरह से हम पूरी सिलाई बुनेंगे। एक घर सीधा है, एक घर मेरा बच गया, इसको हम सीधा बना देंगे। अब उल्टा के तरफ से देखिए, उल्टा के तरफ से हम क्या किए थे, पहले एक घर को उठा लिए थे, इस घर को हम बिन दिए थे। इस बार हम इस घर को बिनेंगे नहीं, इस घर को उठा लेंगे और फिर पास कर देंगे। देखिए इस तरह से फिर घर पीछे करेंगे और एक फंदा को उठा के फिर हम धागा को आगे कर लेंगे। फिर हम एक घर, एक फंदा उल्टा बिनेंगे, फिर धागा को पीछे करेंगे और एक फंदा उठा के फिर इसको वापस अपने आगे की ओर कर देंगे। इस तरह से हम पूरी सिलाई बनाएँगे और जो हम आगे बनाए हैं उसी तरह से ये डिजाइन फिर बनते जाएगा। देखिए इस तरह से फिर वापस इधर एक घर उल्टा, फिर उल्ट, इस तरह से हम पूरी डिजाइन, सॉरी अब एक फंदा बच गया है, इसको हम उल्टा बना लेते हैं। अब आ जाइए आगे की ओर, आगे की ओर से फिर वही करेंगे। एक घर ये सीधा है, सीधा बना लेंगे। फिर हम ये सीधा फंदा जो है उसको सीधा बिन देंगे और जिस पे कि हम इसको फंदा, एक फंदा वही किए थे, फंसा दिए थे सिर्फ, उसको हम उल्टा बिनेंगे, फिर हम सीधा बिनेंगे। इस तरह एक घर उल्टा एक घर सीधा पूरा सिलाई बिनेंगे। तो हम ये पूरी सिलाई को एक घर उल्टा एक घर सीधा बना लेते हैं। पीछे की ओर से भी एक घर उल्टा एक घर सीधा पूरा बना लेंगे। जो उल्टा है उसको उल्टा बिनेंगे, जो सीधा है उसको सीधा बिनेंगे। देखिए ये इस तरह का बन जाएगा। अब हम आगे की तरफ से एक फंदा को उठा लेंगे, फिर एक फंदा मेरा ये सीधा है तो हम इसको सीधा बिन देंगे और जो उल्टा के तरफ से हम ये फंदा जो बनाए थे इसको हम उठा लेंगे और उल्टा को हम सीधा के तरफ से डाल के एक घर बनाएंगे ऐसे और इस फंदा को ऐसे पलटा देंगे। फिर जो सीधा फंदा है इसको हम सीधा बना देंगे। देखिए अब मेरा सारा फंदा जो है सीधा होने लगेगा, सीधा जाने लगेगा। ये फंदा हम बनाए थे जो पलटाए थे जो, इस फंदा को उठाएंगे, फिर इस पे डालेंगे और सीधा बना लेंगे, ये फिर पलटा देंगे। देखिए इस तरह से अब ये सारा का सारा फंदा सीधा हो जाएगा। देखिए इस तरह से ऐसे पलटा देंगे, एक घर को सीधा बना, एक फंदा को सीधा बिनेंगे, फिर इस फंदा धागा को उठाएंगे और इस तरह से फंदा बीन करके इसमें ऐसे पलटा देंगे, फिर सीधा बीनेंगे, फिर इस धागा को उठाएंगे ऐसे, देखिए, और इसको ऐसे बीन के इसमें पलटा देंगे, एक सीधा बीनेंगे, फिर इस धागा को उठाएंगे यहाँ से। अब देखिए यहाँ से धागा को उठाएंगे और इसको सीधा बीनते हुए इस पे हम इसको पलटा देंगे। फिर एक फंदा बच जाता है, इसको हम सीधा बीन देंगे। ये मेरा दूसरा वाला फूल हो गया। अब हम फिर से दूसरा शुरू करेंगे। तो इस तरह से जितना भी फूल बनेगा इसी तरह से बनते जाएगा। जब थोड़ा सा आगे बढ़ जाएगा तब ये डिजाइन दिखने लगेगा। अभी यहाँ से थोड़ा थोड़ा डिजाइन दिखने लगा है और तीन चार फूल बनाइएगा तो इस तरह से आपका सारा डिजाइन दिखने लगेगा। तो दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, Subscribe करें और जितना अधिक से अधिक हो सके शेयर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।